Edu Teria की करंट अफेयर की नई वार्षिकी आई है, जिसमें 1 अप्रैल 2022 से लेकर 1 अप्रैल 2023 तक ये करंट अफेयर है। इस बुक का हम प्रैक्टिस सेट बना रहे हैं। आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर छः बनाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, महादेई नदी के पानी को कलसा और बंदूरी नहरों से जल पर, मल प्रवाह नदी में जोड़ने की परियोजना कलसा बंदूरी पेयजल परियोजना किस राज्य से संबंधित है? ये कर्नाटक से संबंधित। इसमें क्या है, कलसा और बंदूरी नहर से मलप्रभा नदी को जोड़ा जाएगा। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा विचारों एवं समाधानों को आमंत्रित करने के लिए प्रज्वला चैलेंज लॉन्च किया गया है? प्रज्वला चैलेंज कौन से मंत्रालय ने लॉन्च किया है? ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। निम्नलिखित में से कौन सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला आर्मी ऑफिसर बनी है? पहली महिला army officer captain Shiva Chauhan बनी है। हाल ही में ब्राजील के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये बने हैं लूला डा सिल्वा, बहुत ही कम मार्जिन से जीते हैं वहाँ पर। पुर्तगाल के स्टार स्ट्राइकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के फुटबॉल क्लब अल नसर से जुड़े हैं? अल नसर नासर अल नासर फुटबॉल क्लब जो है ना, सऊदी अरबिया का है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने स्टार्टअप्स को बहुआयामी सहायता प्रदान करने के लिए डैश में राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम NRDC national research development corporation मुख्यालय में इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन किया। ये नई दिल्ली में है। पशुओं के लिए किस देश के पहले in vitro fertilization IVF in vitro fertilization mobile unit की शुरुआत किस राज्य के अमरेली में की गई है? ये है गुजरात में, अमरेली जगह। 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया? नागपुर, महाराष्ट्र में 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया। दो वर्ष के अंतराल के पश्चात विश्व का सबसे बड़ा open air फर्नरी ओपन एयर थिएटर महोत्सव धनु यात्रा का आयोजन किस राज्य में किया गया? ओडिशा में किया गया। क्या है? ओपन एयर थिएटर महोत्सव धनु यात्रा नाम से। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य राज्य की पहल जागा जागा मिशन को संयुक्त राष्ट्र वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? ओडिशा का ये मिशन है जागा।
चुनाव आयोग ने मतदाताओं को जागरूक करने के लिए निम्नलिखित में से किस, किसे बिहार का स्टेट आइकन नियुक्त किया है? मैथिली ठाकुर को स्टेट आइकन नियुक्त किया गया बिहार का इलेक्शन कमीशन के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन 155 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गेंद फेंककर भारत के सबसे तेज गेंदबाज बन गए हैं? ये बने उमरान मलिक। सत्रहवें प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार पीबीएसए प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के 21 प्राप्तकर्ताओं में से एक मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति हैं? ये गुयाना के राष्ट्रपति है। भारत की पहली हरित हाइड्रोजन सम्मिश्रण परियोजना ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट निम्नलिखित में से किस कंपनी द्वारा गुजरात में शुरू की गई? एनटीपीसी के द्वारा ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट जो कि हाइड्रोजन सम्मिश्रण से रिलेटेड है, गुजरात में है। New York film critical critics circle में बेस्ट डायरेक्टर का पुरस्कार किसे मिला? ये हमारे एस एस राजामौली तो ट्रिपल आर के डायरेक्टर थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जम्मू कश्मीर में किस नदी पर बेली सस्पेंशन ब्रिज का वर्चुअल उद्घाटन किया है? बेली सस्पेंशन ब्रिज बन रहा है चिनाब नदी पर। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का पहला पूरी तरह से डिजिटल Banking वाला राज्य बन गया है? वो केरल बन गया पूरी तरह से डिजिटल Banking वाला राज्य। जी ट्वेंटी अध्यक्षता के दौरान वित्तीय समावेशन के लिए वैश्विक भागीदारी पर जी ट्वेंटी कार्य समूह की पहली बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया? वैश्विक भागीदारी पर जी ट्वेंटी कार्य समूह का वित्तीय समावेश माने फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए मीटिंग कहाँ पे हुआ है? कोलकाता में हुआ, बंगाल। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव कर्नाटक में किया गया है। अस्सीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में best original song motion picture category में आर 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 के गीत नाटू नाटू ने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड जीता है। इसे किसके द्वारा कंपोज किया गया? इनके इस, इस गाने के कंपोजर थे एम एम कीरवानी। जनवरी 2023 में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board CPCB central pollution control board द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार 2022 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन बना है? ये दिल्ली बना है सबसे प्रदूषित शहर सीपीसीबी के रिपोर्ट के अनुसार। स्टार्टअप फर्म आईजी ड्रोन्स द्वारा विकसित भारत के पहले 5G सक्षम ड्रोन का नाम क्या है, जो एक बार में 10 किलोमीटर का पेलोड लेकर 5 घंटे तक उड़ान भर सकता है? ये स्काई हॉक है।
ये आईजी ड्रोन के द्वारा विकसित किया गया है, फाइव जी तकनीक से लैस है। निम्नलिखित में से किस भारत अमेरिकी एरोस्पेस एक्सपर्ट को नासा के नए चीफ टेक्नोलॉजिस्ट के रूप में नियुक्त किया गया है? ये है हमारे एसी चरनिया। स्वाति सिंह को वर्ष 2022 का एकलव्य पुरस्कार प्रदान किया गया है। इनका संबंध किस क्षेत्र से है? ये साइकिलिस्ट है स्वाति सिंह। दुनिया के सबसे लंबे river cruise MV Ganga Vilas, MV Ganga Vilas को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। वो बनारस से शुरू होकर लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर का सफ़र तय करके करेगी। बांग्लादेश के रास्ते अपने डेस्टिनेशन असम के डिब्रूगढ़ पहुंचेगी। इनको हरी झंडी बनारस के ही एमपी नरेंद्र मोदी और प्रधानमंत्री भी हैं ये, इनको, इनके द्वारा किया गया है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, विश्व बैंक की बैठक आर्थिक संभावना report, global economic prospect report के अनुसार भारत की आर्थिक वृद्धि अगले वित्त वर्ष में घटकर डैश रह जाएगी, जो चालू वर्ष में छः दशमलव नौ परसेंट है, छः दशमलव छः रह जाएगी। एक्चुअली अभी ये और घटा दिया है इन्होंने, पर जब तक ये रिपोर्ट आया है वह ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट जो कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा जाया था, उसमें छः दशमलव छः है। पंद्रह जनवरी 2023 को आर बोनी ग्रेबियल को मिस यूनिवर्स 2022 का लिए चुना गया। उनका संबंध किस देश से है? आर बोनी ग्रेबियल अमेरिकन है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा वैश्विक जोखिम रिपोर्ट ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2023 जारी की गई है? ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट ये जारी करता है विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। निम्नलिखित में से किस देश ने अपने पचहत्तरवें राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस समारोह के हिस्से के रूप में एक स्मारक डाक टिकट जारी करने का फैसला किया है, जिसमें भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का चित्र शामिल है? ये श्रीलंका ने किया, वो भी पचहत्तरवां राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। निम्नलिखित में से किस राज्य का विदिशा जिला आकांक्षी जिला स्टार्टअप द्वारा पेश किए गए उन्नत फाइव जी उपयोग के मामले की ऑन ग्राउंड तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला बन गया है? ये है मध्य प्रदेश में विदिशा जिला, जो फाइव जी उपयोग के मामले में ऑन ग्राउंड तैनाती किया है। हाल ही में वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन बने? ये हमारे ओपनर हैं शुभमन गिल बने हैं। बत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने भारत में girls for tech S T E M पहल के दूसरे फ़ेज़ की शुरुआत की? एसटीएम का मतलब होता है science, technology, engineering and mathematics. पहल के दूसरे फ़ेज़ का शुरुआत किस कंपनी के द्वारा किया गया है? ये मास्टर कार्ड के द्वारा किया गया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने किस संस्था के सहयोग से एक समावेशी सर्कुलर इकोनॉमी प्रोजेक्ट शुरू करने की घोषणा की है? सर्कुलर इकोनॉमी प्रोजेक्ट किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये UNDP, United Nation Development Programme और हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के द्वारा शुरू किया गया। चौंतीस क्वेश्चन है, तेईस जनवरी 2023 को पांचवी कलवरी श्रेणी की पनडुब्बी, इसका नाम है आईएनएस वगीर, वागीर, जो कि पांचवी कलवरी श्रेणी की पनडुब्बी है, तो भारतीय नौसेना में नौसेना में कमीशन कर दिया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने बच्चे को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किया है? ग्यारह बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किया गया है। किस देश के राष्ट्रपति अब्देल फताह अल सीसी भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि थे? ये थे मिस्र के राष्ट्रपति। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा 26 से 31 जनवरी 2023 तक लाल किले के लॉन में छह दिवसीय मेगा इवेंट भारत पर्व का आयोजन किया गया है? ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा छह दिवसीय मेगा इवेंट भारतीय पर्व का आयोजन किया गया। अड़तीसवां क्वेश्चन है, 25 जनवरी 2023 को पहला भारत स्टैक डेवलपर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ये नई दिल्ली में किया गया भारत स्टैक डेवलपर सम्मेलन। आईसीसी द्वारा वर्ष 2022 के लिए ICC men's T twenty cricket of the year, cricketer of the year के रूप में किसे चुना गया? तो 2022 के लिए अवार्ड मिला है सूर्य कुमार यादव। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया एवं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह द्वारा बायोटेक, भारत बायोटेक द्वारा निर्मित भारत की पहली नेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का लॉन्च किया। इसका नाम है इनकोवैक। भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में आयोजित F I H, F I H का फुल फॉर्म होता है फेडरेशन इंटरनेशनल डे हॉकी, ये थोड़ा फ्रांसीसी नेम है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं international hockey federation. Men hockey विश्व कप का खिताब किस देश ने बेल्जियम को हराकर जीता है? तो एफ आई एच का खिताब किसने जीता है मतलब, जो कि उड़ीसा में हुआ था, भुवनेश्वर में, जर्मनी ने जीता है। तीसवें राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया? तो तीसवा जो बाल विका विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ है वो अहमदाबाद में हुआ है। हाल ही में भारतीय फुटबॉल पुस्तकालय कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ किया गया?
तो भारतीय पुस्तकालय कांग्रेस का उद्घाटन केरल में किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस राज्य में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया है? तो ये तो किया गया जहाँ के वो थे, एक तरह से पश्चिम बंगाल में किया गया। हाल ही में किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने पेशेवर टेनिस से संन्यास की घोषणा की है? तो सानिया मिर्जा ने अब टेनिस से संन्यास ले लिया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 126वीं जयंती पराक्रम दिवस को चिन्हित करने के लिए डैश के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में एक सैन्य टैटू और जनजातीय गीत महोत्सव आदि शौर्य पर्व का पराक्रम पराक्रम का आयोजन किया गया। ये किया गया है नई दिल्ली में। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ मिलकर young professional scheme, young professional scheme की शुरुआत की है, जिसके तहत भारतीय युवाओं को अब बिना किसी स्पॉन्सर के दो साल तक रहने और नौकरी करने की इजाज़त मिल जाएगी? तो ये हुआ है ब्रिटेन के साथ यंग प्रोफेशनल स्कीम की शुरुआत। 10 जनवरी 2023 को डीआरडीओ द्वारा किस राज्य में कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूरी वाली पृथ्वी दो का सफल परीक्षण किया गया? तो ये तो उड़ीसा से ही होता है सच ही। पृथ्वी दो पृथ्वी दो जो कि सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है। हाल ही में रेत आर्टिस्ट सुदर्शन पटनायक ने किस राज्य में विश्व की सबसे बड़ी 105 फीट लंबी हॉकी स्टिक बनाई है, जिसका निर्माण रेत से किया गया है? तो ये बनाया है उड़ीसा में, ये यहीं के पटनायक साहब उड़ीसा में ही मिलते हैं। हाल ही में कौन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं? टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा विकेट युजवेंद्र चहल ने ले लिया अभी तक। तो ये था छः नंबर सेट। आगे सेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।